If you are new here, please hit the subscribe and press the bell. My new upload will inform you well. अगर आप यह जाना चाहते हैं, तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखते रहे हैं। हाली में Nokia 7 Plus की कुछ presentation images leak हो गई थी। और इसी leak हुए presentation images के हिसाफ से देखा जाए, तो Nokia 7 Plus Nokia का पहला ऐसा phone होगा जिसे launch किया जाएगा 18 is to 9 aspect ratio के साथ। हलाकि Nokia 9 भी 18 is to 9 aspect ratio के साथ rumor में है, तो देखते हैं कौन से phone को पहले launch किया जाता है। Rumor के मुताब एक इस नए Nokia 7 Plus में आपको मिलता है 6 inches का Full HD Plus Full View Display जो आता है Corning Gorilla Glass Protection के साथ। और इस नए Nokia 7 Plus को Aluminium Series से coat किया गया है तकि आपको एक ceramic texture और feel provide किया जा सके। अगर camera की बात करें तो इस नए Nokia 7 Plus में आपको मिलता है 12 प्लस 13 मेगा विक्सिल कालजीस Optics का Dual Rear Camera जो आता है एक LED Flash और 2X Optical Zooming का Ability के साथ। और front में selfie के लिए आपको मिलता है 16 मेगा विक्सिल का Selfie Camera जो आता है कालजीस Optics के साथ। इसके अलाबा Nokia 7 और Nokia 8 की तरह इस फोन में भी आपको Nokia OZO 360 Degree Special Audio Technology और बोथ ही features देखने को मिलेगा। और अगर इस फोन की performance की बात करें तो इस फोन में आपको काफी powerful performance मिलने वाला है क्योंकि इस फोन में आपको मिलता है Snapdragon की Octa-Core 660 chipset जो आता है 4GB high speed RAM और 64GB internal storage के साथ। और इसकी storage को आप expand भी कर पाएंगे up to 128GB भाया microSD card और इस फोन को power देने के लिए इस फोन में आपको मिलता है 4000mAh की battery जो quick charging को support करता है और जिसकी charger की rating है 9V by 2A यानि इससे आप अपने फोन को quickly charge कर पाएंगे और अगर इस फोन की बाकी features की बात करें तो इस फोन में आपको Android Oreo out of the box और लास्ट में इस फोन की price और launch date के बारे में बात करें तो इस नए Nokia 7 Plus की कीमर European market में करीब 399 यूरो होने की संभावना है वहीं पे Indian market में it is expected to launch at 26,999 रुपीज और इस फोन को 25 फरवरी बरसिलोना में आयो जीत MWC 2018 में launch किया जा सकता है लेकिन Indian market में इस फोन को कब अब तक launch किया जाएगा इसके बारे में अभी तक कोई भी official जानकरी सामने नहीं आई है हलाकि यह भी सोचने वाली बात है कि अभी तक Indian market में Nokia 7 को ही launch नहीं किया गया है ऐसे में मुझे नहीं लगता Nokia 7 Plus को इतनी जल्दी इंडिया में launch किया जाएगा और दोस्तों आप क्या सोचते हैं इस नए Nokia 7 Plus फोन के बारे में प्लीज लेट मी नो इन दा कॉमेंट सेक्सेन और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और इसी तरह का और भी इंफॉर्मेडिव वीडियो झाल